लगभग सात बजे के आसपास रिद्धि सोकर उठती है। रिद्धि खुद से कहती है, पता नहीं मुझे क्या हो गया था, कैसी बेवकूफ़ी भरी हरकत करी मैंने, लेकिन अब बस, अब सिर्फ़ काम पर कंसंट्रेट करूँगी मैं। और वैसे भी जो इंसान मेरी लाइफ में कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं रखता, मैं उसके लिए खुद को क्यों परेशान करूँ? So get up miss Riddhi. And back to work वो टेबल पर रखी एक डायरी उठाती है और लिखना शुरू करती है। आज यूँ ही मन बस भटक रहा है, न जाने क्या ढूंढ रहा है, अनजानी मंजिल का रास्ता न जाने क्यों गैरों से पूछ रहा है। रिद्धि का ध्यान फिर से दक्ष की तरफ़ चला जाता है। रिद्धि खुद से कहती है, वैसे कहाँ गए होंगी दोनों लंच पर? ओ गॉड, मैं फिर से वही सब सोचने लगी। <laughs> तभी उसे ड्राइंग रूम से कुछ आवाज़ें सुनाई देती हैं। इस वक्त कौन आया होगा? वो बाहर जाकर देखती है तो वहाँ सोफे पर दक्ष बैठा हुआ था। वो हैरानी से उसे घूरने लगती है। नहीं नहीं, ये कैसे हो सकता है? पर अगर है नहीं तो मुझे दिखाई कैसे दे रहा है? पास जाकर देखती हूँ। वो दक्ष के पास आकर खड़ी हो जाती है और उसे छूने के लिए हाथ बढ़ाती है।
क्या कर रही हो मिस रिद्धि?
रिद्धि अचानक से पीछे हो जाती है। आप यहाँ?
हाँ वो वो मैं यहाँ से गुजर रहा था तो सोचा आंटी से मिलता चलूँ। कई दिन हो गए उनसे मिले हुए।
रिद्धि को बड़ा अजीब लगता है। अच्छा तब तक अमिता जी वहाँ चाय लेकर आ जाती हैं। बहुत अच्छा किया तुमने। मेरा भी तुमसे मिलने का बहुत मन था। तुमसे thank you भी तो कहना था।
Thank you किस लिए?
तुम रिद्धि को सही सलामत वापस ले आए बेटा। उसका ध्यान रखा। इसने बताया मुझे सब कुछ।
आंटी को बताया, लेकिन मुझसे तो एक बार भी thank you नहीं बोला।
वो मुँह बना लेता है। अरे, क्या हुआ बेटा? वो खड़ा हो जाता है।
आंटी, अब मैं चलता हूँ।
अरे, अभी तो तुम आए थे इतनी जल्दी।
फिर आऊँगा आंटी जी। डैड वेट कर रहे होंगे और हमारे घर में गेस्ट भी आए हुए हैं।
रिद्धि मुँह बना लेती है और धीरे से कहती है हम्म, नवाब साहब को उनकी खिदमत में भी तो हाजिर होना है।
कुछ कहा तुमने?
नहीं, मैं क्यों कुछ कहूँगी?
मैं चलता हूँ आंटी जी। बाय।
बाय बेटा, दक्ष वहाँ से चला जाता है। कितना प्यारा है ना, रिद्धि चिढ़ने वाली टोन में। हाँ, बहुत प्यारा। वो मुँह बनाकर चली जाती है वहाँ से। अमिता जी उसे जाता देखकर मुस्कुराती हैं। अगले दिन रिद्धि शूटिंग लोकेशन पर पहुँचती हैं। दक्ष वहाँ पहले से ही पूजा के साथ खड़ा था। उसका चेहरा उतर जाता है और वो अपना काम करने लगती है।
कितनी घमंडी है ये। एक बार अपने बॉस को गुड मॉर्निंग बोलने भी नहीं आई।
पर दक्ष, मैंने देखा क्रू के बहुत सारे लोगों ने तुम्हें गुड मॉर्निंग नहीं किया। उन पर तो तुम्हें गुस्सा नहीं आया?
वो आ, ये last one of the best scenes की शूटिंग चल रही है। इन्हें देखो।
ओके, आज ही से ऐसे ही सेट पर वक्त बीत रहा था। पूजा दक्ष के साथ ही थी और ये बात कहीं ना कहीं रिद्धि को दुख पहुँचा रही थी और वजह वो समझ नहीं पा रही थी। उस एरिया में नाइट स्कूल खुल चुका था तो अमिता जी अब वहाँ नहीं आती थी। पैकअप का टाइम हो गया था। रिद्धि बहुत उदास लग रही थी। दक्ष रिद्धि के पास आता है।
चलो रिद्धि मैं तुम्हें तुम्हारे घर ड्रॉप कर दूँगा।
इट्स ओके सर, मैंने माँ को फ़ोन कर दिया है। उन्होंने कार भेज दी है, मैं चली जाऊँगी। तब तक वहाँ एक कार आकर रुकती है। Bye sir, bye Pooja. वो कार में बैठकर वहाँ से चली जाती है।
इससे क्या हो गया? मैं तो उधर ही जाता हूँ छोड़ देता। ड्राइवर को बुलाने की क्या ज़रूरत थी?
हो सकता है वो तुम्हारे साथ जाने में कंफर्टेबल ना हो।
अनकंफर्टेबल होने की क्या बात है? कौन सा पहली बार जा रही थी?
इट्स ओके दक्ष, तुम्हें इतना फ़र्क क्यों पड़ रहा है? एक एम्प्लॉय ही तो है तुम्हारी।
फ़र्क मुझे क्यों फ़र्क पड़ेगा? चलो लेट्स गो.
वो दोनों भी घर के लिए निकल जाते हैं। रिद्धि अपने घर पहुंचती है, वो बहुत उदास लग रही थी। क्या हुआ बेटा, तुम इतनी उदास क्यों लग रही हो? नहीं नहीं तो नहीं नहीं तो मैं क्यों उदास होंगी? वो ज़बरदस्ती मुस्कुराती है और मुस्कुराते हुए इसकी आँखों से आँसू निकल आते हैं। अरे, ये क्या? ये आँसू क्यों? वो उनके गले लग जाती है। वो दोनों सोफे पर बैठ जाते हैं। क्या हुआ बताओ मुझे। हम दोनों फ्रेंड्स भी है ना? यही तो मुझे भी नहीं पता कि क्या हुआ है। जिन लोगों से, जिन चीज़ों से मेरा कोई लेना देना नहीं है, मुझे उनसे क्यों फ़र्क पड़ रहा है? अमिता मुस्कुराते हुए, दक्ष की बात कर रही हो? रिद्धि उनकी तरफ़ हैरानी से देखती है। आपको कैसे पता? मुझे तो और भी बहुत कुछ पता है। जैसे कि वो नारियल तुमने गायब किया है। रिद्धि अपनी नज़रें झुका लेती है। मैंने तुम्हारे बैग में लड्डू वाला टिफ़िन देख लिया था। चलो, आज मैं तुम्हें कुछ बताती हूँ। तुम हमेशा मुझसे पूछती हो ना कि मुझे दक्ष क्यों अच्छा लगता है? रिद्धि हाँ में सिर हिलाती है, क्योंकि उसने तुम्हारे अंदर की उस रिद्धि को बाहर निकाला जिसे शायद तुम खुद नहीं जानती थी। I mean look at you हमेशा शांत, सीरियस और समझदारी की बातें करने वाली लड़की को चोरी छुपे लड्डू बनाना सिखा दिया। बच्चों की तरह जिद करना भी सिखाया। बचपन भले ही बीत जाए, इंसान का बचपना पूरी तरह से नहीं खोना चाहिए। मुझे हमेशा इस बात का अफसोस रहता था कि मैंने तुम्हारी परवरिश तो बहुत अच्छे से की, लेकिन आत्मनिर्भर शख्सियत बनाने में मैंने तुम्हें उम्र से पहले ही समझदार बना दिया। माँ, आप आज ये सब कह लेने तो आज। बच्चे जिद करते हैं, गुस्सा होते हैं। लेकिन तुमने कभी ना कोई जिद करी, ना गुस्सा हुई किसी बात पर, और ना ही मुझसे कभी लड़ाई करी। दक्ष के आने के बाद तुम्हारी ज़िंदगी में वो सारी इमोशंस आ गए and for that I am thankful to him. अब देर मत करो, बता दो उसे। क्या बता दो? ओहो, ये भी मुझे बताना पड़ेगा। बुद्धू, ये जो जलन दिख रही है चेहरे पर, इससे पहले तो कभी किसी और के लिए नहीं दिखी। अरे होते होते प्यार हो गया। रिद्धि हैरानी से उन्हें देख रही थी। उसके चेहरे पर एक स्माइल आ जाती है। पर अगर उनके मन में ऐसा कुछ ना हुआ तो? वैसे पॉसिबिलिटी कम है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि कल वो मुझसे मिलने घर आया था। वो हंसने लगती है और रिद्धि हल्का सा शर्मा जाती है। ज़्यादा टाइम मत लगाना, जल्द से जल्द अपने दिल की बात बता देना उसे। रिद्धि मुस्कुराकर वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ़ दक्ष पूजा के साथ अपने घर पहुँचता है। उसका मूड ऑफ़ लग रहा था।
क्या हुआ बेटा? तुम इतने उदास क्यों लग रहे हो?
कुछ नहीं अंकुल, रिद्धि ने इसके साथ आने से मना किया तो तब से इसका मूड खराब है।
ऐसा कुछ नहीं है डैड, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बस थोड़ी थकान हो गई है। वो लड़की मेरे साथ आए या ना आए मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे ऑफ़िस की एम्प्लॉय है, इस वजह से पूछ लिया था बस।
वो अपने कमरे में चला जाता है। अनिकेत दक्ष के कमरे में आते हैं।
डैड, आप क्या बात है बेटा, तुम इतने उदास क्यों लग रहे हो? कोई बात नहीं है डैड, पता नहीं सबको ऐसा क्यों लग रहा है। वो लड़की रिद्धि, मुझे उससे क्यों फ़र्क पड़ेगा? वो कौन है मेरी? बस एक एम्प्लॉय, बाकी सारे एम्प्लॉयज़ की तरह। पर मैंने तो रिद्धि का नाम ही नहीं लिया। मैं तो बस तुमसे पूछ रहा था कि तुम उदास क्यों हो।
दक्ष उन्हें देखने लगता है और फिर मुँह फेर लेता है।
वो तुम्हारे लिए सिर्फ़ एक एम्प्लॉय तो पहले दिन से नहीं है बेटा। पहले तुम उससे चिढ़ते थे औरतों के प्रति जो तुम्हारा नज़रिया है उसकी वजह से, लेकिन उसने कहीं ना कहीं तुम्हें अपनी सोच बदलने पर मजबूर कर ही दिया।
दक्ष उन्हें देखने लगता है।
तुम यही बात मानकर भी नहीं मानना चाहते हो, इसलिए ऐसे बर्ताव कर रहे हो। वो एक एम्प्लॉय से कहीं ज़्यादा बन चुकी है तुम्हारे लिए। तुम जितनी जल्दी इस बात को एक्सेप्ट कर लोगे उतना अच्छा है तुम्हारे लिए। फोर्स नहीं कर रहा, बस कह रहा हूँ, सोचना ज़रूर इस बारे में।
वो ये कहकर वहाँ से चले जाते हैं और दक्ष को सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि आखिर रिद्धि उसके लिए है क्या।
क्या डैड सही कह रहे थे? सच में मुझे मेरे मन में जो उसके लिए भावनाएँ हैं, उन्हें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। हाँ करना चाहिए। जैसा मैं आज तक सोचता था औरतों के बारे में, वो वैसी बिल्कुल भी नहीं है। और आंटी, वो भी कितनी अच्छी है। उनकी परवरिश कभी गलत नहीं हो सकती। मैं जल्द से जल्द उसे बता दूँगा कि मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ।
उसके चेहरे पर एक बहुत बड़ी सी मुस्कान। अगली सुबह सब सेट पर पहुँचते हैं। आज शूट का आखिरी दिन था। रिद्धि और दक्ष दोनों मन में खुशी भरे आ रहे थे। शायद इतने दिनों से उनके मन में चल रही उधेड़ बुन आज खत्म हो गई थी। दोनों की नज़रें एक दूसरे पर पड़ती हैं। पूजा जो कुछ भी हो रहा था सब देख रही थी।
क्या करूँ? अभी कह दूँ? नहीं, शूट खत्म हो जाएगा तब कह दूँगा।
डर लग रहा है, पता नहीं क्या जवाब देंगी। ऐसा करती हूँ, आज रहने देती हूँ। घर पर पहुंचकर फ़ोन पर कह दूँगी। अगर गुस्सा भी होंगे तो किसी को पता नहीं चलेगा। इसी सोच विचार में उनका पूरा दिन निकल जाता है। आज फ़िल्म की शूटिंग पूरी हो गई थी। सब लोग एक दूसरे से गले मिल रहे थे और बधाई दे रहे थे। दक्ष और रिद्धि भी एक दूसरे की तरफ़ बढ़ रहे थे। दोनों एक दूसरे के आमने सामने पहुँचते हैं। कंग्रेचुलेशन सर, फाइनली इतने महीनों की मेहनत पूरी हो गई।
कॉन्ग्रेचुलेशंस टू you to वाकई में काफ़ी अच्छी स्टोरी थी।
Thank you.
आ, आ, चलो मैं तुम्हें घर छोड़ दूँ।
आ, नहीं मैं तब तक पूजा आ जाती है और दक्ष के गले लग जाती है। कंग्रेचुलेशन दक्ष, मैं बहुत खुश हूँ। चलो आज कहीं सेलिब्रेट करते हैं चलकर। मुझे तुमसे कुछ कहना भी है।
पूजा मैं आज
रिद्धि को बहुत बुरा लगता है। उसकी आँखों में आँसू आ जाते हैं। वो बिना कुछ कहे वहाँ से चली जाती है।
पूजा मैं आज नहीं चल सकता। अरे रिद्धि कहाँ गई?
जाने दो ना, हो तो गया काम, उसे कल मिल लेना।
पूजा प्लीज़।
वो उसका हाथ छुड़ाकर रिद्धि के पीछे जाता है। रिद्धि रोते हुए तेज तेज कदमों से चल रही थी। दक्ष भी उसके पीछे भागते हुए जा रहा था।
रिद्धि रिद्धि रुको।
वो भागकर आगे उसका हाथ पकड़ लेता है।
मैं इतनी देर से तुम्हें आवाज़ दे रहा हूँ। तुम सुन क्यों नहीं रही हो?
क्यों? अब क्या काम है आपको मुझसे? हो तो गई शूटिंग पूरी, अब मेरी क्या ज़रूरत है? मुझे देर हो रही है, मैं जा रही हूँ।
तुम रो क्यों रही हो?
क्योंकि मेरा मन कर रहा है। आपको कोई प्रॉब्लम है? वो फिर से जाने लगती है।
अरे रुको तो मैंने क्या कर दिया? तुम मुझसे क्यों ऐसे?
मैंने कब कहा कि आपने कुछ किया? मैं ही पागल थी जो आपसे अपने प्यार का इजहार करना चाहती थी।
क्या?
रिद्धि जाने लगती है। दक्ष उसका हाथ पकड़ लेता है और उसके चेहरे पर एक मुस्कान थी।
तो करो ना, किसने रोका है?
रिद्धि उसकी तरफ़ देखने लगती है। दक्ष उसके गाल पर हाथ रखता है।
वैसे कहना तो मुझे भी कुछ था, मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ और बहुत प्यार करता हूँ। I love you.
Riddhi उसे हैरानी से देख रही थी। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि हुआ क्या है।
ऐसे क्या देख रही हो? इरादा तो नहीं बदल लिया तुमने इतनी देर में।
वो मुस्कुराते हुए उसके गले लग जाती है। I love you to. वो दोनों एक दूसरे के गले लगे हुए थे कि तभी ताली बजने की आवाज़ आती है। दोनों एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। उनके सामने पूजा खड़ी थी मुस्कुराते हुए। Thank God मेरा प्लान वर्क कर गया। तुम दोनों को मिलाने का, तुम दोनों कितने डेयरिंग हो मैं समझ गई थी, और शायद अंकल भी।
डैड!
यस, उन्हें रिद्धि शुरू से ही पसंद थी।
फिर उन्होंने तुम दोनों का रिश्ता देखा जिसमें स्पार्क तो था, बस हल्के सी हवा देने की ज़रूरत थी। उसी टाइम मुझे भी मुंबई आना था तो उन्होंने ये बात मुझसे शेयर करी और हमने डिसाइड किया कि मैं तुमसे दोस्ती करूँगी। हो सकता है तुम दोनों को रियलाइज़ हो जाए और एक दूसरे को अपने मन की बात बता दो।
तुम्हारा प्लान वर्क कर गया।
रियली तुम दोनों तो इतने बोरिंग हो कि रियलाइज़ होने के बाद भी एक दूसरे से बताने में डर रहे थे। जब मैं तुम्हारे गले पड़ ही गई, तब जाकर कुछ असर हुआ। उसकी बात सुनकर तीनों हंसने लगते हैं। Anyways thank you so much अरे thank you कैसा? मुझे खुद को तुम दोनों को ही इस लव हेट केमिस्ट्री का पार्ट बनकर बहुत मज़ा आया।
चलो, अब घर चलते हैं। पूरी रात यहीं रहना है क्या?
हाँ चलो चलो, मेरी आज लेट नाइट फ़्लाइट भी है।
तुम वापस जा रही हो?
हाँ जिस काम के लिए आई थी वो पूरा हो गया तो अभी जाना पड़ेगा, पर अपनी शादी में ज़रूर बुलाना। दक्ष और रिद्धि मुस्कुरा देते हैं। वो सब घर के लिए निकलते हैं। दक्ष रिद्धि और पूजा के साथ अपने घर पहुँचता है। लीजिए अंकल, मिशन अकम्प्लिश्ड। लड़का लड़की दोनों ने हाँ कर दी है। <laughs> रिद्धि आगे बढ़कर अनिकेत के पैर छूती है।
गॉड ब्लेस you.
दक्ष भी उनके गले लगता है।
तो फिर कब मिलवा रही हो अपनी family से? दक्ष तुम्हारी माँ की बहुत तारीफ़ करता है। मैं भी मिलना चाहूँगा उनसे। उनसे उनकी सबसे कीमती चीज़ जो मांगनी है।
रिद्धि मुस्कुरा देती है।
अभी नहीं। क्यों? जिस दिन फ़िल्म की स्क्रीनिंग होगी, उस दिन मिलवाऊँगा। वो तो एक महीने बाद है। तो क्या हुआ? इतना वेट तो करना पड़ेगा। अभी मोमेंट special है तो बताने का वक्त भी तो special होना चाहिए। हम्म मान गए। एकदम फिल्मी स्टाइल। यस, चलिए, मैं रिद्धि को उसके घर छोड़कर आता हूँ। उसके बाद हमें पूजा को भी एयरपोर्ट छोड़ने जाना होगा।
दोनों चले जाते हैं। थोड़ी देर में दोनों रिद्धि के घर पहुँचते हैं और अमिता जी को भी सब कुछ बताते हैं। मैं तुम दोनों के लिए बहुत खुश हूँ। बस जल्दी से अपने डैड से मिलवा दो ताकि आगे की बात हो सके।
आंटी, मैंने डैड से भी कहा है, जिस दिन हमारी मूवी की स्क्रीनिंग होगी, उस दिन मैं आप दोनों को मिलवाऊँगा।
पर आंटी नहीं, माँ।
प्लीज़ आंटी। माँ।
वो दोनों एक दूसरे के गले लग जाती है। क्या इनकी कहानी पूरी हो गई है? देखने में तो कुछ ऐसा ही लग रहा है। लड़का लड़की भी राज़ी और घर वाले भी। पर वो लव स्टोरी ही क्या जिसमें प्रेमी प्रेमिका को इतनी जल्दी मंजिल मिल जाए? क्या लगता है आपको? क्या होगा आगे इनकी ज़िंदगी में? बताइएगा ज़रूर। और आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए इस प्यार को क्या नाम दूँ। कहानी का अगला भाग आपके अपने चैनल Love City.